केंद्र विद्याले गोल मार्केट की रिनिकी बोड़ोलोई ने 32-वी सब जूनियर और 42-वी जूनियर नाशनल एक्वेटिक चैंपिन्शिप 2015 में 50 मीटर की बैक्स्टोक प्रतियोग गिता में स्वन पदग प्राप्त किया मैं आमंत्रित करता हूँ केंद्र विद्याले गोल मार्केट की कक्षा सात्वी की छात्रा रिनी की बोर्ड लोई को कि वह मानिन ये प्रधान मंत्री जी से आके अपना प्रशन पूछे आप कहा है अच्छा दिनिमे रहती है तासाम और बंगाल वहां तो कला बहुत होती है यह बात सही है कि यहां से सब लोग होंगे जितने स्टुडन्ट आप मेंसे कौन है जिसने कविता है लिखी है कभी एक लाइन, दो लाइन, कितने हैं जरहाद उपर करो दो देखिये काफी है मतलब की हर एक के भीतर कभीता का वास होता है हर एक के इंसान के अंदर कुछ लोगों की कभीता कलम से टपकती है कुछ लोगों की कभीताएं आंसु से निकलती है तो कुछ लोगों की कभीता ऐसे ही अंदर के अंदर समा जाती है तो ये चीज़े इश्वर ने दी होती है. ये कुई ऐसा नहीं है कि कोई किसी एक को देते हैं लिंक, कोई उसको जड़ा समालता है, समालता है उस पसे. मैं जो लिखा हूं इसको कविता कहने के लिए अभी तो मेरी तैयारी नहीं है. क्योंकि लेकिन और कुछ कहनी सकते इसलिए कविता कहनी पट रही है अब जैसे दो बील हो एक फ्रेम हो सीट हो गवंडर हो तो लोग कहेंगे साइकल है बहले चलती नहीं हो फिर साइकल ही कहेंगे तो वैसे ही मेरी रचनाएं हैं वो कोई दम कविता की तराजुम है तोलने से वो कविता मानी जाया ऐसी तो नहीं होगी लेकिन मेरे मन में जो भाव उड़ते थे मैं जो जो मैंने पहले कहा मेरा अबरा आपजर्विशन का स्वभाव था प्रकृति से साथ ज़्यादा जूड़ा रहता था उन्हीं चीजों को कभी कभार कागज़ पर डाल देता था फिर एक कभी मैंने तो सोचा भी नहीं था ए जगत के बहुत बड़े व्यक्ति थे वो मेरे पीशे लग गए और फिर उनके आगरह पर वो छप गई छपने के बाद दुनिया को पता चला कि ये भी एक काम करता है तो ऐसे ही हुआ गया है कोई खास कारण नहीं है चलते चलते दुनिया को देखता था अनुभाव करता थ तो अपने अभीवेक्ति कागज पी वेक्ते कर देता था और उसी की वो किताब है अब तो वो उसके शायद और कई भाशों में उसका ट्रांसलेशन भी हुआ है लेकिन मुझे आपने देखी उस किताब को देखा है ओनलाइन अवेलेबल है ओनलाइन मेरी सारी किताबे अव अवेलेबल है आप उनलाइन उसको देख सकती है थाक्यू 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 थाक्यू